तो स्वागत है आप सभी का निफ्टी बैंक के एनालिसिस वीडियो में। कल निफ्टी बैंक की एक्सपायरी है और देखते हैं निफ्टी बैंक कल कहां पर कामकाज कर सकती है। तो यहां अगर आप चार्ट पर ध्यान दें, निफ्टी बैंक के चार्ट पर ध्यान दें, ये वन डे का टाइम फ्रेम है। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करो तो ये 50 मूविंग एवरेज के ऊपर ही लगभग लगभग मंडरा रही है। 50 का जो मूविंग एवरेज है, जो एक दिन पहले जो मैंने एनालिसिस करी थी उस पर भी ये बताई थी कि यहाँ पर ये सपोर्ट ढूंढने की कोशिश कर सकती है। ये वाला जो एक जोन है, ये वाला जोन, ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है, लेकिन ये अभी बहुत दूर है। वन डे के टाइम फ्रेम पर जो लोग होल्ड करते हैं वो इस वाले जोन के ऊपर नजर रखेंगे। अभी हमें इसकी जरूरत है नहीं, अभी हमें जरूरत है सिर्फ नजदीकी जोन की जहां पर निफ्टी निफ्टी बैंक अच्छा बिहेव कर सकती है। तो देखिए अभी हम एज अ सपोर्ट इस 50 मूविंग एवरेज को ले सकते हैं, जो फिलहाल के लिए अभी चल रहा है कहां पर वो आप लोगों को बताता हूं, 47,660, 47,660 पर ये मूविंग एवरेज चल रहा है और इसे एज अ सपोर्ट कंसीडर अभी फिलहाल के लिए किया जा सकता है। आज का भी अगर आप कैंडल देखो, ये वाला कैंडल आज का बना है, इसी के ऊपर सपोर्ट लेकर ये बनी है। मैं इसे बुलिश कैंडल नहीं कहूंगा, ना ही इसे मैं बेरिश कैंडल कहूंगा, लेकिन हाँ ये कहूंगा कि नीचे से हल्का सा रिजेक्शन देखने को मिला है इस कैंडल को। तो अभी इस मूविंग एवरेज को हम एज अ सपोर्ट ही देखते हैं और कल के लिए प्लानिंग करते हैं। तो कल अगर निफ्टी बैंक फ्लैट या फिर थोड़ी सी गैप अप खुलती है तो ये वाला जो जोन है ये हमारे लिए एक अच्छा रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर सकता है। बहुत नजदीक का जोन है, ये है आपका 48,000 का जोन, एक अच्छा साइकोलॉजिकल लेवल है, आप लोग भी जानते होंगे। ये एक एज अ रेजिस्टेंस हमारे लिए वर्क कर सकता है। और यहीं पर देखो तो आप एक रेजिस्टेंस चलता भी आ रहा है। यहाँ से अगर आप देखो तो एक अच्छा रेजिस्टेंस पॉइंट है भी, यहाँ भी रेजिस्टेंस खाई थी, ब्रेक करी थी, ऊपर गई थी, नीचे आई थी, यहाँ कुछ दिन समय बिताई, फिर से अब इसी लेवल के पास आ रही है। तो 48,000 हमेशा एक अच्छा रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। अगर मार्केट नीचे से जा रही है, ऊपर से आ रही है तो एज अ सपोर्ट वर्क करेगा। तो अगर यहाँ पर मार्केट फ्लैट या फिर थोड़ी सी गैप अप खुलकर 48,000 को फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल हो या फिर दिन का कोई भी 15 मिनट का कैंडल हो, इस तरह से ब्रेक करके क्लोजिंग देती है एक अच्छी बॉडी की ग्रीन कैंडल के साथ। जिस तरह की बॉडी अगर मैं कहूं तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में लगभग 150 पॉइंट की बॉडी होनी चाहिए। अगर 150 पॉइंट की बॉडी के साथ क्लोजिंग देती है, ऊपर की विक्स छोटी रहती है, तो मार्केट अच्छी रैली दे सकती है। 48,500 तक भी कल को जाते हुए दिख सकती है। 48,500 तक भी जाते हुए आपको निफ्टी बैंक दिख सकती है अगर अच्छी बॉडी के साथ क्लोजिंग मिलती है। वहीं अगर अच्छी बॉडी के साथ क्लोजिंग नहीं मिलती लेकिन स्लोली स्लोली निफ्टी बैंक ऊपर की तरफ बढ़ती है, अगर स्लोली स्लोली ऊपर की तरफ बढ़ती है तो क्या होगा, मानते हैं कि यहाँ पर अच्छी बॉडी नहीं मिलती, छोटी सी बॉडी मिलती है और स्लोली स्लोली ऊपर की तरफ बढ़ती है, तो फिर ये जो 48,000 है इससे अगर एक घंटे एक घंटे अगर इससे ऊपर निफ्टी बैंक समय बिता लेती है तो ये हमारे लिए एज अ सपोर्ट एक्ट करने लगेगा। फिर आप इस पर थोड़ा सा ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हो, अपनी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। जब भी निफ्टी बैंक इसके पास आने की कोशिश करे तो हम कॉल साइड के अपॉर्चुनिटी को देख सकते हैं प्राइस सेक्शन के सपोर्ट के साथ। तो अगर 48,000 को ब्रेक करके 15 मिनट का कैंडल सस्टेन करता है तो स्कैल्पिंग या स्कैल्पर्स जो होते हैं स्कैल्पिंग कर सकते हैं और वेट कर सकते हैं 48,000 48,500 तक जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस है 48,500 तक के। लेकिन अगर मार्केट स्लोली स्लोली ऊपर जाती है, दोबारा नीचे आती है और लेकिन एक घंटे का समय बिता लेती है 48,000 से ऊपर, तो फिर 48,000 जो है ये हमारे लिए क्या होगा, एक अच्छा सपोर्ट की तरह वर्क करने के लिए तैयार है। वो हमें एक अच्छा ट्रेड दे सकता है जब भी मार्केट आएगी इसके पास एक अच्छा ट्रेड हमें कॉल साइड देखने को मिल सकता है। वहीं अगर बात करें कि 48,000 के ऊपर रेजिस्टेंस खा जाती है मार्केट जो है 48,000 के पास रेजिस्टेंस खा जाती है, यहाँ पर एक एम पैटर्न बनाकर नीचे आने लगती है, या फिर आप ये कहो कि एक अच्छा कोई शूटिंग स्टार का कैंडल दे देती है। पहले हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर पहुँच 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर चले जाते हैं। तो ये देखिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर क्या देखने को मिल रहा है, आज सारा का सारा दिन लगभग हम कहें तो एक बॉक्स बनाकर ये, ये एक जो बॉक्स है इसके नीचे इसके ही अंदर निफ्टी बैंक सिमटी हुई है। अगर ऊपर की तरफ ब्रेक करती है तो वही वाला लेवल होगा 48,000, वो जैसे ही ब्रेक होगा एक अपसाइड की रैली देखने को मिलेगी। वहीं अगर डाउन साइड आती है 48,000 के पास, जो मैंने अभी कहा कि रिजेक्शन खाकर या फिर कोई प्राइस सेक्शन का सिग्नल बनाकर डाउन साइड आती है, तो फिर ये वाला जो मूविंग एवरेज है यहाँ तक आने के चांसेस है। और देखिए यही मूविंग एवरेज आपके लिए एक बॉक्स भी बनेगा। बॉक्स जैसे ही ब्रेक होगा जिस साइड, बॉक्स स्ट्रेटेजी आप लोग जानते होंगे कि बॉक्स स्ट्रेटेजी में जब तक मार्केट रहती है साइडवेज रहेगी और जिस साइड भी ब्रेक देगा, नीचे ब्रेक दे तो नीचे साइड ज़्यादा मूव मिलता है, ऊपर ब्रेक दे तो ऊपर साइड ज़्यादा मूव मिलने के चांसेस होते हैं। सेम चीज़ यहाँ पर भी होगा। अगर निफ्टी निफ्टी बैंक नीचे की तरफ आती है तो 47,600 पर फिलहाल ये मूविंग एवरेज चल रहा है, 47,600 पर। ये अगर नीचे की तरफ ब्रेक करके कोई भी 15 मिनट का कैंडल अगर सस्टेन कर जाता है तो फिर आपको एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। लेकिन हाँ, वो कैंडल होना चाहिए इस तरह का नहीं, ये जो यहाँ पर डोजी डोजी कैंडल बन रही है इस तरह की नहीं, थोड़ी अच्छी बॉडी की, कम से कम इस तरह की बॉडी की तो कैंडल होनी चाहिए, एक रेड कैंडल जो ब्रेक करके क्लोजिंग दे। और अगर मिलता है तो 47,600 से भी नीचे की तरफ इस लेवल तक बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। जो मैं आप लोगों को बता दूं 47,000 का लेवल रहेगा, मार्केट उसकी तरफ बढ़ते हुए दिख सकती है। कल एक्सपायरी है, लास्ट के टाइम में हीरो जीरो ट्रेड मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। हो सकता है उसी वक्त ये आपको ब्रेकडाउन दे और नीचे की तरफ बढ़ते हुए दिखे। तो कौन सा लेवल हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा? एक आपके लिए रहा ये वाला लेवल जो है आपका ये मूविंग एवरेज यानी कि 47,600, और एक ऊपर के पास आपका लेवल रहा 47,000 सॉरी 48,000 का लेवल। ये दो लेवल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको देखना प्राइस एक्शन किस तरह से वर्क करता है, और इन दोनों लेवल के अगर बीच में चल रही है तो मैं यही सजेस्ट करूंगा, जिस तरह से आज देखिए मार्केट ने सबका सिर्फ प्रीमियम खाया होगा, यही चीज कल भी दिखाएगी। एक्सपायरी है फर्स्ट हाफ तो मैक्सिमम चांसेस है कि साइडवेज में ही निकलेगा। तो अगर इस रेंज के बीच में है तो बिल्कुल ट्रेडिंग अवॉइड कीजिए और अपने पैसे को बचाइए। तो I hope कि निफ्टी बैंक के एनालिसिस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और एक लाइक बटन दबाकर हमारे मोटिवेशन लेवल को भी आप हाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए be positive, be profitable and trade करते रहिए।